तो आज अपन इस लेक्षर में बात करने वाले हैं बाइलोजीकल रिधम या बाइलोजीकल क्लोग क्या होती है तो वीडियो को पूरा देखिए मैं यह उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो देखने के बाद आपको कहीं और भी नहीं देखना पड़ेगा आपको बाइलोजीकल रिधम एंड बाइलोजीकल क्लोग है यह एकदम अच्छे से डीटेल के अंदर आ जाएगी और आपको मार्क्स भी पूरे मिल जाएगे सारी कन्फिजन भी आपकी दूर हो जाएगी इससे पहले आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिे आपके लिए इतनी मेनत करते है तो एक सस्क्राइब तो बनता है और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिगा तो चलिए, अपने टोपिक पर आते है biological rhythm या biological clock क्या होती है सबसे पहले देखते है biological clock की definition क्या है देखे, दोनों चीज एक है बस दोनों की definition के अंदर अंतरा जाएगा आपको पता चाल जाएगा कि दोनों है क्या चीज तो देखे, biological clock क्या होती है कि कोई भी animals है उसमें जो time sense है मतलब जो समय का ज्यान है उससे related यदि कोई भी activities हो रही है उसको तो अपन क्या बोलेंगे biological clock बोलेंगे इसको मैं explain करूँगा फिर अपन देख लेते हैं biological rhythm क्या होती है दोनों में difference देख लेते हैं तो biological rhythm है repetition of activities in organism after regular interval of the time called biological rhythm मतलब कोई भी organism है कोई भी animal आप ले लेजिए उसके अंदर कोई भी activities है वो एक regular time मतलब कोई भी एक specific time मालेजिए 10 दिन माल लेजिए 15 दिन मालेजिए एक महिना मालेजिए एक साल मालेजिए उसके बाद में वो चीज क्या हो रही है वापिस repeat हो रही है वो activities वापिस repeat हो ली है इसको क्या बोलेंगे biological rhythm बोलेंगे तो दोनों में देखी यदि कोई attack मतलब कोई भी time का sense है मतलब समय का जो ग्यान है उससे related जो activity समय की ग्यान से मतलब क्या हो time sense से मतलब क्या हो गया कि मेरे को क्या है सुबह हो गई, रात हो गई तो क्या होता है सुबह को तो मेरे को उठना है और रात को मेरे को क्या क्यों होना है तो ये क्या है इसको समय का ग्यान है इससे related जो activities है उसको तो बोल देंगे biological clock बोल देंगे for example, humans होते है वो आपको पता है क्या रिक करते है और एक रेगुलर टाइम के बाद में मान लीजिए, एक महिना मान लीजिए, दो महिना मान लीजिए उसके बाद में उसमें जो activities repeat होती है उसको क्या बोलेंगे, biological rhythm बोल देंगे for example, जैसे देख लीजिए stomata closing and opening in plants साथ में क्या हो गया, beds में migration हो गया, menstrual cycle in females के अदर, जो menstrual cycle होता है एक मन्त में क्या होता है, वो चीज़ repeat होती है तो यह किसमें आगया, repetition of activities organism, after after एक regular interval के बाद में क्या हो जाता है, वो चीज़ repeat हो रही है इसको क्या बोलेंगे, biological rhythm बोलेंगे, ओके, अब देखिए जो biological clock है यह maintain क्या करती है biological clock maintain to biological rhythm, याद रखना जो biological clock है न, वो किसको maintain करती है, biological rhythm को क्या करती है, maintain करती है तो चलिए, अब अब बात कर लेते हैं biological clock है, इसके types की बात कर लेते है तो पहला आ जाता है circadian rhythm क्या होती है पहला आ जाता है circadian rhythm तो देखे इकला besar किके मतलब हैं तो शिर्का का मतलब तो किसे आगया आगया अब-धीज yer हो होने वाली activities है उसको अपन क्या बोलते हैं circadian rhythm बोल देते हैं मतलब 24 गंटे के अंदर फिर से जो repeat होने वाली activities है उसको अपन क्या बोल देते है circadian rhythm बोल देते हैं for example की बात करें तो example आ गया change in body temperature अब body का जो temperature है वो 20 गंटे में देखी change होता है राग की time body का temperature अलग synthesis की process ज्यादा होती है इसके बाद में आ जाता है sleep and wake cycle मतलब रात के अंदर सोना और दिन के अंदर जागना यह क्या है humans के अंदर होता है तो sleep and wake cycle क्या हो गया 24 गंटे के अंदर जो भी चीज फिर से repeat हो रही है वो किसके अंदर आ गया circadian rhythm के अंदर आ गया circadian cycle के अंदर आ गया जिसको अपन डेली रिदम भी बोलते हैं क्योंकि डेली यह चीज होती है चोईस गंटे में क्या होते है चोईस गंटे वाद क्या हो जाता है एक दिन complete हो जाए मतलब यह process क्या होती है हमेशा होती है मतलब body का temperature हमेशा change रहता है हमेशा change होता है उपर नीचे होता रहता है photosynthesis की process भी हमेशा होती है और जगने और सोने की जो process जो cycle है वो भी हमेशा होता है तो इसको क्या बोलते है circadian rhythm बोलते है तो यह चीज आपको पता चलगी होगी नाम को का लीजिए सिर्का का मतलब होता है अबाउट से ओड़ाइस का मतलब किस से हो गया, एक दिन से हो गया, मतलब ये रिदम को इसको क्या बोलते है सिर्का एन्वल एलोवन लाम से पता चल रहा है पूरा एक साल मतलब इसको क्या बोलेंगे 365 दिन क्या ये वन इयर साइकल भी क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है तो सिर्का एन्वल रिदम को क्या बोला जाता है ए डे नहीं, यहाँ पर वन एयर आएगा, क्या आगया, एक एयर, तो 365 दिन से हो गया, अब देखिए, इसका मिंस क्या हो गया, मतलब 365 दिन में, फिर से repeat होने वाली activities या cycle, उसको क्या बोलते हैं, सिर्का annual बोलते हैं, नाम सी पता चल पहा है, सिर्का annual cycle, मतलब 365 दिन में, फिर से repeat होने वाले cycle या activities को क्या बोल देंगे, सिर्का annual cycle बोल देंगे, rhythm बोल देंगे, for example, birds के अंदर जो migration होता है, वो 365 दिन के बाद में होता है, साथ में जो flooring और जो fruiting होती है, plants में जो flooring के process होती है, जो fruiting, फल वगेरा लगते हैं, उसकी जो पूरी process होती है, plants के अंदर वो कब होती है, वो किसके अंदर आती है, सिर्का annual rhythm के अंदर आ जाती है, 300 पेंसर, जैसे माई-जून का महिना हो गया, इसमें बसंत्रितु का, इसमें क्या होता है, बसंत्रितु आती है, इसमें क्या होती है, फूल वगेरा लगते है, तो ये पूरी की पूरी है, एक particular साल क के अंदर ये होती है, तो इसको क्या बोलेंगे, सिर्का annual rhythm क्या होता है, अगला आ जाता है, सिर्का lunar rhythm क्या होता है, सिर्का lunar lunar नाद कीज़े lunar किससे related करता है lunar किसको बोलते है चंदर्मा को बोलते है तो चांद आपको पता है 30 दिन के अदर क्या करता है अपनी दीशा को क्या करता है चेंच करता है ठीक ऐसा ही अपन सिर्का lunar की बात करें तो इसको बोलते है है monthly. या one month cycle बोला जाता है क्या बोला जाता है monthly. फिर से तोड़ के देखते हैं सिरका का मतलब किससे हो गया about से हो गया lunar का मतलब हो गया Your fly above x जब दी है कि एक मन्त के अंदर फिर से repeat होने वाली activities या cycle को क्या बोलते हैं सिर्का lunar अपन rhythm बोल देते हैं for example, females के अंदर जो menstrual cycle होता है वो एक month के अंदर क्या होता है फिर से repeat होता है, इसको क्या बोलते हैं सिर्का lunar rhythm बोल देते हैं तो ये था अपना biological rhythm से related पूरे के पूरे doubt and पूरे के पूरे जो types है तो types में देखिए, कहीं भी confused नहीं होना है, circadian मतलब एक दिन से, circadian about dies मतलब एक दिन मतलब एक दिन के अंदर 4 गंटे में जो भी चीजे repeat होती है, उसको क्या बोलेंगे circadian rhythm बोलेंगे, जैसे रात में सोना और सुबे में जगना ठीक ऐसे ही circadianual rhythm circadianual नाम से ही पता चल रहा है circadian about annual मतलब 365 ती 365 दिन के अंदर होने वाली process क्या होती है, circadianual ती दम हो जाती है, for example आ गया, birds में migration हो गया, flooring and floating हो गया, plants के अंदर और circadian unit, मतलब एक महिने के अंदर फिर से repeat होने वाली process आ गया, menstrual cycle in females okay, तो इसके जो notes हैं वो आपको telegram पर मिल जाएंगे, notes आप telegram से download कर लिजीगा, यहां सिरफ समझाने के recording था, और next lecture में फिर मिलेंगे, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दीजेगा, thank you